सावन की दूसरी सुमवारी के मौके पर लखी सराय इस्तित सोगधा मंदिर में सरधालू की भारी भीर उमर पड़ी कोरोना को लेकर सरकार के आदेश पर सभी मंदिरों को बंद रखने का आदेश दिया गया है बावजूद इसके लोग नहीं मान रहे हैं और भारी संख्या में सरधालू बाबा भोले पर जलावी सेक करने मंदिर पहुँच रहे हैं आज सावन की दूसरी सुमबारी है और आप ये तस्वीर देख सकते हैं लखी स्राय के है सोगधा मंदिर की भारी संख्या में सरधालों यहां पर जलाभी सेग करने के लिए पहुँचे हैं हलाकि मंदीर परसाशन और जिला परसाशन ने मंदीर के मुख़दार को बंद कर दिया था लेकिन सरधालों की भीर ने उसे तोर दिया और मंदिर के अंदर प्रवेस कर गए एक समे माहोल अफ्रा तप्रीशा बन गया वहीं सुरच्छा की बात की जाये तो जिला परशासन पर सवाल उठना लाजमी है इतनी भीर को समभालने के लिए मात रेक दो पुलिस वाले को लगाया गया है सरकारी पुजा हो गया पुजा के बाद तो इतना भ़त लोग का अज भीर खा कि सिगार पुजा सरकारी पुजा जो शुवह में होता है जैसे ही हम लोग पूजा करके निकले इतना वहत लोग का भीर था कि सामनेवाला गेट का जो दचिं दरवाजा है उसका ताला गेट सब तोड़ दिया गया और भक्त लोग इतना परवेस हजार-दुहजार कर गए कि हम लोग परिषान परिसानोंगे फिर परसासन लोग आये तो उस भीड को सामनजस बैठाए और बाहर की आप रताफी का महाल हो बहुत बहुत ज़्यादा आप लोग को बहुत दिकत हुआ हो जाए जाएंगे जरूर पूजा करने मिल जाएगा लेकिन परसासन इतना साक्षा और कड़ा ही है करोना के देखते हुए में गेट भी गेट पर भी भगदर हुआ और दशिंग गेट पर भी भगदर हुआ और बाबा का दर्वाजा भी हाँ चांदी का गेट जो सामने में दर्वाजा है उसको भी धक्का दिया गया वो तो चूटा ने चूट जाता लेकिन पिछे से ब्रह्मा लोग को समले थे ज कर पांदे, मंदिर का पुर्यारी है कर पांदे, मंदिर का पुर्यारी है